जाहिन साथियो मैं हूँ टांडे सार टेकनिकल चैनल में आपका स्वागत है डियर स्टुडिन्ट ये हमारा चैनल है टांडे सार टेकनिकल चैनल और इस चैनल में आपको प्रॉपर समय समय पर सारी वेकेंसिस की जानकारी दी जाती है इस चेनल में जाकर आप अपने यूटुब जो लिंक है उसमें जाकर आप विसिट कर सकते हैं यूटुब चेनल में आपको हमारा चेनल है टांडे सा टेक्निकल मिल जाएगा यहाँ पर आपको especially ITA के related videos और exam से related जो भी information जैसे railway की नई vacancies उसकी information ठीक है और समय समय पर थेवरी के videos lecture और other जो है MCQs के videos यहाँ पर आपको provide किये जाते हैं इसमें आपको dear student एक चीस यह है कि PGCL जो exam है इसके लिए भी हमने previous year के question paper और cell, bell, rail, NTPC, ONGC के previous year के question भी हमने यहाँ पर ITA से related करवाए है तो यह हमारा ITA का channel है और ITA वाली student और diploma वाली student के लिए especially बनाया गया है यहाँ से आपको सारी information समय समय पर दी जाती है चलिए हम बात करेंगे vacancy की Dear student यह Hindustan Aeronautics Limited की official website है इस official website में जाकर आप यहाँ से इसके carrier section में जाकर आप यहाँ से इसका PDF डाउनलोड कर सकते है साथ ही जब आप farm भराएंगे apprentice का तो apprentice का farm सीधे NAPS के जो है National Apprentice Program तो National Apprentice के portal से ही HAL का farm open होगा यह इसके official website है किसी भी information के लिए आप इस official website पर visit कर सकते है हमारा जो main reason है यह official website दिखाने के पीछे कि आपको जो भी information है यह जो status बार चल रहा है नोटिस का यहाँ पर आपको provide किया जाएगा ठीक है जो vacancy की जो जानकार ही है आपको इसके home page से लेकर आप सिधे इसमें इसका जो main carrier section वाला page है वहाँ से जाके आप download कर सकते हैं चलिए notification में क्या आया है हम देखते हैं लेकिन एक चीज़ याद रखेंगे यहाँ पर सिर्फ IT वाले student के लिए ही vacancy जारी की गई है तो सभी trade के student इस vacancy को भर सकते हैं ठीक है करनाटक वाले especially जो है रियाया दी गई है करनाटक वाले मतलब की जहाँ पर हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेट का प्लांट है वहाँ वाले candidate को सबसे पहले वरीता दी गई है चलिए देखते हैं इसमें इसका notification में क्या क्या trade में vacancy जारी की गई है Dear student हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेट के द्वारा vacancy जारी की गई है और इसे ये technical vacancy से जिसमें ITI pass student के लिए vacancy जारी की गई है तो technical training institute हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेट के द्वारा चार एक दोहजार चार एक दोहजार चुबीस को वेकेंसी जारी की गई है और इसका जो हेट कौर्टर है यह है बैंगलोर में यहां देख सकते हैं आप इसका फोन नंबर भी दिया है इसकी इमेल आइडी भी दियो ही है ठीक है especially for ITI 2023-2024 के स्रुडेंट के लिए वेकेंसी जारी की गई है इसमें वाकिन सेलेक्षन फर एन एपीस अपरेंट्जिप ट्रेनिंग फर X ITI कandidate Training Technical Training Institute Hindustand Aeronautics Limited Nauratna Centre Public Sector Undertaking the Ministry of Defence Government of India Bangalore इसमें यह बोला गया है कि ITI वाले एक्स स्टूडेंट जो पास आउट स्टूडेंट है उनके लिए यहाँ पर वेकेंसी जारी की गई है और especially for ITI के अलग अलग ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए वेकेंसी जारी की गई है HAL हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिबिटेट के द्वारा जो वेकेंसी जारी की गई है हम देखेंगे तो इसमें जैसे की इलेक्टिशियन, फीटर, टर्नर, ITI के सभी ट्रेड वाले वन इयर का ट्रेनिंग यदि किसी स्टूडेंट को करना है, अपरेंट्शिप करना है तो आप यहां से कर सकते हैं तो जो आईटिय के ट्रेनिंग है इसमें फीटर ट्रेड है, टर्नर ट्रेड है, मशीनिस्ट ट्रेड है, इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है, वेल्डर ट्रेड है, कोपा, कम्प्यूटर एप्लिकेशन वाला ट्रेड है, और फाउंडरी मेन का भी एक ट्रेड है, इसमें लगभग इतने सारे जो ट्रेड है इस सारे ट्रेड के लिए वेकेंसी जारी की गई है इसमें शीट मेटल वरकर, कारपेंटर, टूल एंड डाय मेकर, एडवांस यांशी मसीनिंग, मशीन रेफ्रिजरेशन एड एर कंडिशनिंग इसमें लगफख 10-12 ट्रेड से वेकेंसी के निकली हुई है और यहां से जिस स्टुडेंट को अपरेंट्शिप करना है तो यह फार्म एपलाए कर सकते हैं आईट्य वाले स्टुडेंट के लिए बड़ी अच्छी अपॉर्चिनिटी होती है कि यहां से आपको HAL से ट्रेनी करने का मौका मिले देखिए इसमें जो डेट दिया है 10-1-2024 से 1-3-2024 के बीच में एकसेप संडे एंड पब्लिक हॉलिडेस तो इस डेट तक आपका मतलब की 1-3-2024 10-1-2024 से 1-3-2024 लगभग आपको यहां पर देखेंगे तो दो मेहने का आपको दो से जादा ही आपको टाइम मिलता है तब तक आप फाम भर देंगे ठीक है इसमें ट्रेनिंग टेकनिकल ट्रेनिंग इंस्टिटीट इसका है सरुंजन दास रूड बैंगलोर इसमें 560017 इसका कोड है और फोन नमबर यहां पर दिया हुआ है इसमें भी आप इन्फार्मिशन प्रोवाइड कर सकते हैं 08022322516 ठीक है अब इसमें रिपोर्टिंग टाइम जो है यहां पर दिया हुआ है 8 से 14 ठीक है रिपोर्टिंग टाइम भी दिया हुआ है इलिजिबिलीटी क्राइटियरे की बात करें तो कैंडिडेट सहल है हो पाजड़ सीटीयस आइटे एग्जामिनेशन फार करनाटा का गवर्मेंट रिकुनाइज आइटी आई आइटी सी इन एन अब दर ट्रेड इंडिकेटेट्स इसमें इ स्ट्रेंड यहां पर लिखन हुआ है कि एस स्ट्रेंट जिनों ने NAPS में यदि registration करा लिया है और कहीं से apprentice कर लिया है तो वो student यहाँ पर form भरने के मतलब की eligible नहीं रहे वगा ठीक है तो जिस student ने ITA कर लिया है वो इसमें vacancy में form नहीं भरेगा क्योंकि apprentice एक बार होने के बाद दुबारा apprentice आप नहीं कर सकते general instruction की बात करें to the aspirant candidate तो इसमें general instruction में आप देखेंगे the aspiring candidate self-registered as student apprenticeship portal www.apprentsip.india.org में candidate और registration में जाके आप इसको registration कर देंगे इसके बाद यहाँ पर जाएंगे और आप registration में registration form को पूरा भरेंगे no TADA will आपको will be paid to the candidate who are attending the walk-in यदि आप जब interview के लिए आते हैं तो आपको TADA नहीं मिलेगा after the completion apprenticeship training the apprenticeship contract will be terminated and there will be no obligation on the part of hall to after any employment ठीक है यहाँ से जब आप apprenticeship कर लेंगे तो इसके बाद confirm यह guarantee नहीं है government की कि आपको यहीं जौब मिल जाएगी इसके लिए बाद है नहीं है यहाँ सब्दों में लिखा हुआ है आपको stipend जो मिलेगा stipend 700 साथ हजार साथ सो रुपए और से लेकर साथ हजार रुपए या तो साथ हजार रुपए वन इयर वालों को मिलेगा जिन्होंने किसी का वन इयर में जिसने आई टिय किया हुआ है और जिसका दो साल का आई टिय अपरेंटिस होगा दो साल का वो उसको मिलेगा साथ हजार साथ सो रुपए कहने का मतलब यह है यदि कोई electrician और फीटर से ट्रेट से यदि आई टिय कम्पलीट है तो उसे साथ हजार साथ सो रुपए पर मन्त मिलेगा और जो student जैसे की welder से जिसका आई टिय कम्पलीट है तो उसको साथ हजार रुपए मिलेगा स्टाइफंड के रूप में इसमें 12 मन्त का ही आपका आई टिय का ट्रेनिंग होगा 12 मन्त का ही होगा आपका केलवासिंग इन एन फर्म विल वी रिजल्ट टू डिस्क्वालिफिकेशन यदि आपका डाकुमेंट सही नहीं होगा या कोई फ्रॉड इन्फरमेशन देते हैं तो आपका जो है आपको डिस्क्वालिफाई कर दिया जाएगा साब शब्दों में लिखा है जो पहले आएगा उसको पहले सीट मिलेगी ठीक है आपके पास पासपोर्ट साइज की फोटोग्राप्स होना चाहिए इसके बाद दिया है 10th की माकशित आपके बास लगाना है आपको नेशनल सर्डिपिकेट आईटे के लगाना है आधार कार्ट लगाना आपको और जिस कैटेगेरी के हैं उस कैटेगेरी के कास सर्डिपिकेट भी लगाना है आपको ठीक है और यह इसका जो पंजिगरत कारेला है आपको देख लिए कबबन रोड बैंगलोर है इसका और रजिस्टर्ड आफिस में कबबन रोड बैंगलोर 56001 इंडिया ठीक है यह इसका एड्रेस है आप चाहे तो इसमें जाकर भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तो यह थी इंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेट की द्वारा जो वेकेंसीनी के लिए उसकी जानकारी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में त अब तक के लिए जाएंगे